स्वागत है आप सभी का ANM 9212 भर्ती में। इसके पहले वाले वीडियो में हमने जो कुछ भी आपको अपडेट दी थी वही जानकारी थी और उसी के अनुसार हमने आपको सारी चीज़ें बताई थी। और इतना ही नहीं, एक से दो दिन में ये चीज़ें क्लियर हो जाना है। कल जो कुछ भी प्रयास जनता दर्शन कार्यक्रम में सभी बहनों के द्वारा और साथ में जिन भी भाइयों का सपोर्ट मिला, बहुत ही अच्छा सराहनीय प्रयास रहा। और आप सभी जानते हैं कि उसके बाद फिर गोरखनाथ मंदिर के मुख्य पुजारी महंत जी के द्वारा शासन स्तर पर भी बात की गई, आयोग के सचिव सर से भी बात की गई और दोनों ही स्तरों पर कल ही चिंतन मंथन भी ये हुआ कि किस प्रकार से ANM 9212 भर्ती में नियुक्ति पत्र को दिया जा सकता है। यानी एक तरफ 277 सीटें होल्ड है, उनको छोड़ करके इस पर किसी का विचार नहीं है, ना तो शासन का ना आयोग में। और आयोग का पूरा प्रयास है कि जो भी सुप्रीम कोर्ट वाला मैटर है उसको हम जल्द से जल्द फाइनल करवा लें और इसके लिए केस को जल्द लिस्टेड भी करवाया जाएगा उनकी तरफ से, लेकिन करवा लें तभी हम लोग इस चीज़ को मानेंगे, क्योंकि अभी की जो कंप्यूटर जनरेटेड डेट है फोर्टीन अप्रैल है, चौदह अप्रैल है। तो कुल मिलाकर के प्रयास रुकना नहीं चाहिए। जो चीज़ें या जो अपडेट या जो जानकारी मिली थी जब तक वो प्रत्यक्ष रूप में हो न जाए तब तक हम सभी का प्रयास निरंतर चलते रहना चाहिए। आज भी मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम है। कल हमने एक अधिसूचना को लेकर के एक नोटिस आप सभी को दिखाई थी। वह नोटिस विधानसभा उपचुनाव या दो सीटों के उपचुनाव को लेकर के था, लेकिन हमने वहाँ पर पहली बार वो रीड किया था और उसमें बाई मिस्टेक हमने ये बोल दिया था कि निकाय चुनाव के लिए है। निकाय चुनाव की जो अधिसूचना है वो आज जारी होगी आरक्षण वाली, और इसके बाद चुनाव की अधिसूचना अभी जारी हुई नहीं है। तो जिस दिन चुनाव वाली अधिसूचना जारी होगी उस दिन से निकाय चुनाव पूरे प्रदेश में निकाय चुनाव होना है सभी पचहत्तर जिलों में, तो उसी के हिसाब से पूरे प्रदेश में आचार संहिता लागू होगी। बाकी विधानसभा जिन सीटों पर रहेगा तो केवल वहीं पर वो प्रभावी होगा, उसके लिए आचार संहिता। कल जो कैबिनेट की मीटिंग हुई थी शाम को चार बजे, उसमें उसमें मुख्य रूप से इसी चीज़ को लेकर के चर्चा हुई। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, आरक्षण का रास्ता साफ हो गया है। नगर विकास विभाग द्वारा गुरुवार को सीटों के आरक्षण की अनंतिम अधिसूचना जारी की जा सकती है। इस पर आपत्तियों के लिए सात दिन का समय दिया जाएगा। इसके निस्तारण के दो दिनों के बाद आरक्षण की अंतिम अधिसूचना जारी होगी। उसके बाद की उसके बाद किसी भी समय निकाय चुनाव कराने की अधिसूचना जारी हो सकती है। यानी अभी ये अनंतिम चयन सूची आएगी, अंतिम नहीं अनंतिम होगी आरक्षण वाली। और इसके बाद एक सप्ताह का समय मिलेगा आपत्ति के लिए। उसके बाद फिर अंतिम चयन सूची आएगी आरक्षण वाली, उसके बाद जो है चुनाव कराने की अधिसूचना जारी होगी। तो चुनाव कराने की अधिसूचना जारी होने के साथ आचार संहिता प्रभावी होगी। यानी कुल मिलाकर के अप्रैल के सेकेंड वीक।
या फिर 10 अप्रैल के बाद, 10 अप्रैल से पहले कोई संभावना नहीं लग रही है, 10 अप्रैल के आसपास या 10 अप्रैल के बाद कभी भी अधिसूचना लग जाएगी निकाय चुनाव वाली। तो कुल मिलाकर के हमें यहाँ पर 10 अप्रैल का ही समय मान करके चलना है कि 10 अप्रैल से पहले जो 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 कुछ भी होना होगा आपकी भर्ती में नियुक्ति पत्र वितरण को लेकर के वो हो जाएगा। यहाँ पर भी आप देखेंगे यूपी कैबिनेट की मीटिंग में 22 प्रस्ताव 23 बिंदुओं पर हुई चर्चा, ओबीसी को रिजर्वेशन देने के लिए बदलेगा कानून, अध्यादेश अध्यादेश राज्यपाल से अप्रूवल के लिए भेजा गया। इसके अलावा अगर आप देखेंगे यहाँ पर कुछ और भी प्रस्तावों पर मुहर लगी है कल के कैबिनेट मीटिंग में। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमारे बहनों के द्वारा कल गोरखपुर जनता दर्शन कार्यक्रम में ज्ञापन दिया गया उसको लेकर के ये आपका हो गया अमर उजाला में। इसी तरह से और भी प्रिंट मीडिया में ये खबर आ रही है, तो इन मीडिया बंधुओं का भी धन्यवाद है। जनता दरबार के दौरान प्रदेश के विभिन्न जिलों की चयनित महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ANM भी पहुंची। उन्होंने ज्ञापन सौंपन सौंपकर नियुक्ति पत्र की मांग की। लखनऊ, बहराइच, कानपुर, मेरठ, कुशीनगर, देवरिया, आजमगढ़, बलिया, मऊ, बस्ती, अंबेडकर नगर आदि जिलों से पहुंची महिलाओं का कहना था कि 6 अगस्त 2022 को यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा ANM के परीक्षा का अंतिम परिणाम जारी किया गया, जिसमें बानवे बारह सीट के सापेक्ष 8,831 का चयन हुआ। भर्ती में चयनित नहीं हुई एक महिला कोर्ट में चली गई, मगर हाई कोर्ट की डबल बेंच से आयोग के पक्ष में फैसला आया। कई माह बीत जाने के बाद भी अभी तक नियुक्ति पत्र जारी नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि यह भर्ती पीईटी पर आधारित पहली भर्ती है और मुख्यमंत्री जी के 100 दिन की कार्य योजना में शामिल है। और आज भी मुख्यमंत्री जी का गोरखपुर में कार्यक्रम है। आज रेशम कृषि मेले का उद्घाटन करेंगे मुख्यमंत्री। गोरखपुर रेशम उत्पादन के विभिन्न पहलुओं और इस संबंध में सरकार के प्रोत्साहन कार्यक्रमों की जानकारी देने के लिए बृहस्पतिवार को रामगढ़ ताल किनारे स्थित योगीराज बाबा गंभीरनाथ प्रेक्षागृह में रेशम कृषि मेला का आयोजन किया जाएगा। तो ये मुख्यमंत्री जी का आज का कार्यक्रम है गोरखपुर जिले में ही, और आज नवमी भी है, श्री राम नवमी भी आज है। आज भी जो स्थानीय बहनें हो आप जरूर प्रयास करिए, यानी मामला जो है हर दिन अपना हाईलाइट होना चाहिए, हर दिन अपना प्रयास होते रहना चाहिए। इसी तरह से यहाँ पर देखिए गोरखपुर वाले एडिशन में ही राष्ट्रीय सहारा में भी ये न्यूज़ दी गई है। आपके जनता दरबार में पहुंची सैकड़ों ANM बहनें नियुक्ति पत्र की मांग की। इसमें भी सारी बातें यहाँ पर देखिए बताई गई हैं कि सात हज़ार एक सौ नवासी फ्रेश और सोलह सौ बाईस प्रोविजनल और बीस विद हेल्ड बहनों का रिजल्ट आया था बानवे बारह भर्ती में छः अगस्त को दो छः अगस्त दो हज़ार बाईस को। इसके बाद मैटर वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में होने की वजह से कुछ सीटों को होल्ड करने का आदेश है। तो यहाँ पर या तो सरकार, आयोग सुप्रीम कोर्ट से मामला जल्द फाइनल करा करके सभी बहनों को नियुक्ति पत्र एक साथ वितरित करें, या तो फिर जिन बहनों को नियुक्ति पत्र वितरण हो सकता है उसको लेकर के प्रयास किया जाए, समारोह जल्द आयोजित किया जाए ताकि आचार संहिता में आपका नियुक्ति पत्र न फंसे। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से मैटर को जल्द फाइनल करवाते हुए 277 बहनों के भी नियुक्ति पत्र का रास्ता साफ हो। एक देखिए डिप्टी सीएम सर का भी कार्यक्रम है 31 मार्च और 1 अप्रैल के लिए फतेहपुर के लिए। तो जो भी स्थानीय बहनें होंगी आप ज़रूर कोशिश कर सकते हैं ज्ञापन देने के लिए। कुल मिलाकर के अपना मामला अब हाईलाइट होते रहना चाहिए। और हमें गोरखनाथ मंदिर के मुख्य पुजारी महंत जी से भी बीच में जाकर के मिलते रहना है और साथ ही साथ आयोग के सचिव हैं हो या फिर शासन स्तर पर जो निजी सचिव सर हैं मुख्यमंत्री जी के, मुख्यमंत्री आवास जाकर के, यानी जिस प्रकार से जैसे भी आप प्रयास कर सकते हैं, जैसे भी आपको उचित लगे उस तरह से प्रयास हमें करते रहना है। ये दो विधानसभा सीटों के उपचुनाव को लेकर के ये अधिसूचना को लेकर के जानकारी दी गई थी। निकाय चुनाव की अधिसूचना भी आपको लगभग इसी के आसपास देखने को मिलेगी। ये केवल दो क्षेत्रों के लिए है, जबकि निकाय चुनाव पूरे प्रदेश के लिए कराए जाएंगे तो पूरे प्रदेश में आचार संहिता लगेगी। बाकी देखिए कोर्ट केस वाला प्रकरण ऐसा है कि अभी आप देखेंगे एक भर्ती है वन दरोगा की, 30 अप्रैल को इसका इसका एग्जाम होने वाला है और इसमें जो लोग शॉर्टलिस्ट नहीं हो पाए हैं मुख्य परीक्षा के लिए, उनके द्वारा भी कोर्ट में रिट याचिका दाखिल कर दी गई है। लेखपाल भर्ती में आप सभी जानते हैं कि इसमें कोर्ट केस की वजह से रिजल्ट नहीं आ पा रहा है डीबी के लिए। और आपकी भर्ती में आप सभी जानते हैं कि कोर्ट केस की वजह से आप सभी को नियुक्ति पत्र वितरण नहीं हो पा रहे हैं, यानी कोई भी भर्ती हो बिना कोर्ट केस गए भर्ती हो नहीं पा रही है, भर्तियां रुक जा रही हैं, उसमें कुछ ना कुछ दिक्कतें आ जा रही हैं, व्यवधान आ जा रहा है। तो आज या कल में, एक से दो दिन में, आज या कल में डिसीजन हो जाना है कि इसमें आगे किस प्रकार से शासन का फैसला होगा, किस प्रकार से इसमें आयोग करेंगे, यानी सुप्रीम कोर्ट वाला मैटर कोर्ट केस को सुनवाई कराने के लिए, उसको लिस्टेड करवाने के लिए जो भी आगे की वर्किंग डे है सुप्रीम कोर्ट में, माननीय सर्वोच्च न्यायालय में, क्योंकि बीच में छुट्टियां भी हैं, तीन चार दिन की इधर छुट्टी है, फिर आगे भी कुछ छुट्टी है दो दिन की, तो बीच में जो वर्किंग डे है उसी में आपके मामले को लिस्टेड करवा पाएंगे अगर माननीय आयोग की तरफ से प्रयास होता है, और ये होना चाहिए। या तो फिर शेष बहनों को भी नियुक्ति पत्र वितरण को लेकर के फैसला लिया जा सकता है। जो कुछ भी होगा एक से दो दिन में चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, स्पष्ट हो जाएंगी। और ये एक से दो दिन लगातार, इस एक से दो दिन में भी और आगे भी लगातार अनवरत प्रयास करने की आवश्यकता है। तो जो भी स्थानीय बहनें, आप अपने स्तर से ज़रूर आप प्रयास करिए। आप सभी से विनम्र अनुरोध है, निवेदन है, क्योंकि आगे फिर जहां निकाय चुनाव की अधिसूचना जारी हुई, आचार संहिता लगी 10 अप्रैल के बाद कभी भी, उसके बाद फिर कहीं ना कहीं एक महीने तक हम सभी को लगभग इंतजार ही करना होगा, क्योंकि उसमें हम कुछ कर नहीं पाएंगे। केवल जो सुप्रीम कोर्ट वाला मैटर होगा, अगर वो फाइनल नहीं हो पाता है इधर, तो वही सुनवाई उसी में होगी, केवल आयोग की तरफ से सुनवाई कराई जाएगी।
बाकी कल गोरखपुर में जनता दर्शन कार्यक्रम में बहुत ही सराहनीय प्रयास रहा सभी बहनों का, सभी भाइयों का, और इसी तरह से आप सभी का सहयोग आगे भी अपेक्षित है। और अपने आप को आप लोग बिल्कुल भी मानसिक रूप से परेशान मत होने दीजिए, अपने आप अपना ध्यान रखें आप। हम लोग कोशिश कर सकते हैं जो चीज़ें हमारे हाथ में है, बाकी आयोग शासन के हाथ में है, देखिए वो लोग किस प्रकार से करते हैं। अगर हम लोग लगातार प्रयास करते रहेंगे तो उन लोगों के ऊपर एक दबाव बनता रहेगा, नैतिक दबाव बनता रहेगा। और बिल्कुल उम्मीद ही नहीं, बिल्कुल हो सकता है कि नियुक्ति पत्र वितरण आप सभी के आचार संहिता से पहले पहले करा दिए जाएँ। धन्यवाद।